सबसे पहली चीज जब एहराम कोई पहनता है हच के अंदर, अब वो एहराम के अंदर एक टाइप की हम्बलनिस पैदा होती एक इंसान में, मान लो कि कोई एक इंसान सिले हुए कपड़ों का आदी है, उसकी सहूलत होती है, अब यहाँ पे टू अन्फिटिड क्लॉट्स होते जो दो ऐसे कपड़े हैं, जो एक इंसान एक से इजार बनाता है, दूसरा उपर रखता है, तो यह जो दो कपड़े हैं, इसके अंदर जिस तरह से कुर्टा हो, शिर्ट हो, जिसकी आदत होती है लोगों को, अब वो जो लिबास का आदी है, वो उससे हट कर एक दूसरा ही लिबास है, और क्या मामला है, आप खुद देख सकते हो, कि अमीर हो, करोड़ पती हो, या गरीब हो, सब के सब दिखने में सेम लिबास में दिखते हैं, सेम दिखते हैं, और आप देखोंगे कि पूरे के पूरे सारे लोग जो एहराम में साथ में होते हैं, इससे क्या होता कि बाज लोगों में रंग का होता है, कि हम गोरी चमडी हैं या हम काली चमडी वाले हैं, या हम फला चमडी वाले हैं, कुछ लोगों को अपने बालों के रंग का गरूर होता है, कुछ लोगों को अपने आखों का गरूर होता है, कुछ लोगों को अपने माल का गरूर होता है तो जो भी गुरूर हो एक इंसान में, जब वो देखता है वो बाकि सब इनसानों के साथ ऐसे एक पुरे मिक्स्ट है इसके अंदर, पुरी तरह से मिक्स्ट है, यानि के सारे लोग एक साथ में, तो फिर क्या होता है, वो उच्छ नीच, वो गुरूर सब खतम हो जाता है, ये अब काबे का तवाफ करना ऐसा ही नहीं कि एक जगा बैटना है सिर्फ, तो बात अलग होती, अगर एक जगा से बैटना होता, तो तो कोई मुश्किल नहीं, लेकिन जब सब लोगों को तवाफ करना है, और जब तवाफ करते हैं, तो क्या होता है, कॉमन सी बात है, कि जब आओं और आप समझ जाओ आप खुद वहां जाके एक जेनरल तोर पर देखिए ओपन माइंड से देखिए और आप देखूंगे कि कितना क्योंकि लोगों का फोकस होता है पुरा अल्ला की तरफ उनकी अबादत में फोकस होता है अल्ला के सामने आए हैं वो वहां पे खास युमिलिटी पैदा होती है उसका गुरूड तोटता है हूं का तालोक आय्ला के जुरता है तो हम यह देखते हैं कि एहराम में यह सारे लोग जब साथ में हो देखिए आप यह सबजी बात कि जब सबकों चलना है और तवाफ करना है तो तवाफ करने में क्या होता है एक अ कई सारे benefits अब ये कुछ हिकमते हैं जो हम समझ सकते हैं बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो हो सकता है किसी को समझ में आए हो सकता है किसी को ना समझ में आए लेकिन उसके बहुत सारे फाइदे हैं जो इनसान खुद महसूस कर सकते हैं अगर वो वहाँ पर खुद उसमें मौजूद हो, वो क्राउड में जब वो मौजूद हो, तो हम देखते हैं इसके अंदर जो सारे रिस्ट्रिक्शन्स है हराम के अंदर, कि जैसे आपको एक मुतेयन वक्त के लिए, आपको अपने बाल को आप ट्रिम नी कर सकते हैं, नाखु जैसे महसूस होता है, जैसे रमदान में जब रोजे रखते हैं, तो एक इनसान को महसूस होता है, जो लोगों के पास खाना नहीं है, वो लोगों पर क्या बीटती है, यहाँ पर हज के अंदर जब इस तरह से एक इनसान गुजरता है, तो उसे एक एहसास होता है, कि क्या च पुरी तरह से जब मिक्स होते हैं लोग, तो गुरोर खतम, उसके अंदर सारी ऊच नीच खतम, अलहम्दुलिल्ला, मतलब एक चीज होती है, तालीम थेयरेटिकल तोर पे सिखाया है, कि देखो कोई ऊचा नहीं, कोई नीचा नहीं, सब एक जैसे है, सब इनसान बराबर है, चीज खतम होती है, और याद रखिए कि चन्द लोगों के दिलों में भी यहाँ पे जो पैगाम होता है, उसका असर बाकी लोग भी लेते हैं, क्योंकि वो लोग उस असर को वापस लेके आते हैं, अपने मुलकों में वापस लेके आते हैं, तो यह यह बहुत बड़ा असर के लोगों में कितने सारे मुक्तलिफ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मुसलिम्स होते हैं, क्योंकि कहां से कहां तक के लोग आते हैं, कोई अमेरिका से होगा, कोई आफरिका से होगा, कोई मलेशिया से होगा, कोई रश्या से होगा, कोई इंडिया से होगा, सब अल लग लग इनसानों को और किस तरह से इनसान उस चीज में एक साथ में मिलकर रहना चाहिए इंटरनेशनल तौर पर तो आप इस बात को महसूस कर सकते हैं जब वहां जाएं कि एक बहुत बड़ी फैमिली का हिस्सा है आज हम जानते हैं कि दुनिया के अंदर जो 800 करोड लोग उनमें से तकरीबन 200 करोड मुसलिम्स हैं तो वो 200 करोड में से कुछ-कुछ सैंपल्स वहां पर मौजूद होते हैं कुछ-कुछ लोग हर जगा से आयवे होते हैं और अलग-अलग तरह के लोगों को देख करके एक एक एहसास होता है कि कैसनी बड़ी कम्यूनिटी है इससे क बड़ा विजन पैदा होता है बड़ी चीज़ का एहसास होता है कि किस तरह से उपर वाले ने अल्लह ताला ने इनसानों के लिए जो दीन दिया जो रास्ता दिया उस पर सारे लोग किस तरह से अपने तोर पर चलने की कोशिश कर रहे हैं असलाम अलैकुम रहमतुलाही वबरकातू इस क्लिप की फुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जरूर आएं आई प्लस टीवी ने एक नया यूट्यूब चैनल शूरू किया है जिसका नाम है आई प्लस टीवी इक्तिलाफ का हल इस चैनल पर सिर्फ इक्तिलाफी को आल सिलेक करें ताके आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकें जजाका लाहु खेर वस्सलाम अलेकुराम अलेकुम तुलाह